दादी हमेशा सोचती थीं कि अगर कोई काम चतुराई से किया जाए तो कठोर मेहनत की आवश्यकता नहीं होती। यह एक सोचने का अद्भुत तरीका है जो हमें जीवन में कई रास्तों का पता लगाने में मदद करता है। एक दिन दादी ने अपने पोते जय और वीरू को पास बुलाया और अपने छिपे खजाने के बारे में बताया। बच्चों की आंखों में खुशी और रोमांच झलकने लगा, क्योंकि यह कहानी में एक नए मोड़ की शुरुआत थी। हालांकि दादी ने खजाने के लिए कुछ शर्तें भी रखीं। उन्हें किसी को भी ये बात बताने और खुदाई के रहस्य को छिपाने के लिए कहा। इसने कहानी में एक रहस्यमय और तनावपूर्ण वातावरण पैदा कर दिया। इसके बाद दादी ने अपने पोते पोतियों को यह कहकर और उत्साहित किया कि वे एक खजाना खोजकर धनवान बन सकते हैं। यह उनके चतुराई का एक और बेहतरीन उदाहरण था जो उन्हें और भी रोमांचित करता गया। लेकिन तभी शेर सिंह की अचानक तबीयत खराब हो जाती है, जिससे जंगल में सभी जानवरों में चिंता की लहर दौड़ जाती है। अब उन्हें एक अच्छे डॉक्टर की तलाश थी। बड़े डॉक्टर की अनुपस्थिति में शेर सिंह की स्थिति गंभीर होती चली गई। यह बात सभी जानवरों के लिए चिंता का कारण बन गई, जैसे कि उनके लिए एक बड़ा खतरा मंडरा रहा हो। इस संकट के समाधान के लिए कई डॉक्टर और हकीम आए, लेकिन दुर्भाग्यवश कोई भी शेर सिंह को ठीक करने में सफल नहीं हो सका। यह दर्शाता है कि समस्या कुछ और ही गंभीर है। शेर सिंह की बीमारी के असली कारण को जानने के लिए आखिरकार कुछ बाबाओं को बुलाया गया। यह एक महत्वपूर्ण मोड़ था जहां साजिश की परतें धीरे धीरे खुलने लगीं। वीरू ने एक फर्जी बाबा का रूप धारण किया और शेर सिंह के पास जाकर बलात्कारी महिला के खिलाफ उसे भड़काने की कोशिश की। यह साजिश का अगला चरण था, जिसमें हर कदम पर सावधानी बरतने की आवश्यकता थी। बुजुर्ग महिला के दर्शन के बाद ही शेर सिंह की बीमारी का असली कारण सामने आया। उसे बचाने के लिए किसी व्यक्ति की पहचान करना आवश्यक हो गया था जो इस संकट से उबरने में मदद कर सके। वीरू बाबा और जय के बीच बातचीत होती है, जिसमें वीरू अपनी मुश्किलें साझा करता है। जय उससे कहता है कि वह बुजुर्ग महिला ही उसकी जान बचा सकती है। जय बुजुर्ग महिला के पास जाकर उसे शेर सिंह की स्थिति के बारे में बताता है। बुजुर्ग महिला मदद करने के लिए तत्पर हो जाती है, जैसे कि कोई उम्मीद का दीप जल उठा हो। बूढ़ी दादी ने शेर सिंह को बताया कि वह उस दिन सबसे ज्यादा दुखी व्यक्ति थे, जिससे सभी जानवर चकित रह गए। यह वार्तालाप हास्य और समझदारी से भरा था। शेर सिंह ने बुजुर्ग दादी की चतुराई की भूरी भूरी प्रशंसा की। यह दर्शाता है कि ज्ञान और बुद्धि की कोई आयु नहीं होती। सभी जानवर दादी की बातों पर सोचने लगे, जैसे कि कोई नई रोशनी मिल गई हो। शेर सिंह ने मजाक में दादी को अपना जनरल सेक्रेटरी बनने का प्रस्ताव दिया, जिससे माहौल हल्का हो गया और सब हंस पड़े। यह एक हास्यपूर्ण दृश्य था जो सबके चेहरे पर मुस्कान ले आया।